हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको 2007 की रेंबो आईस ये एक कोरियन मुवी एक्स्प्रेंग करने वाला हूँ ये एक थ्रिलर मुर्डर मिस्ट्री है इसके लास्ट में जो ट्विस्ट आता है वो भी बहुत खतरनाक है कभी भी आप इसे गेस नहीं कर पाओगे ये मुवी आपको कंटिनूसली सप्राइस करती रहती है ये मुवी एक डिरिक्ट्व के बारे में है जो बहुत सारे मुर्डर की इन्वेस्टिकेशन कर रहा है तो चलिए इस मुवी को एक्स्प्रेंग करना स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हमारा जो मेन गारिक्टर है उसका नाम है चोयून चोयून एक डिरिक्टिव है मुवी के स्टार्ट में वो अपने गल्फरेंड के साथ है यह हमें दिखता है तभी उसे एक कॉल आ जाता है एक मर्डर हुआ है और क्राइम सीन पर उसे बुलाया जाता है चोयून के साथ वार एक लड़की काम करती है जिसका नाम होता है यून जू यह उसे बहुत पसंद करती है चोयून लेट आता है तो इसे पुछती है कि क्या तुम तुम तुमारी गल्फरेंड के साथ थे चोयून इस पर जाता ध्यान ने देता जब चोयून अंदर जाता है तब हमें पता चलता है कि यह बहुत ही खतरनाग बर्डर था यहाँ नाइब से बहुत बार वार किया गया था फॉरेंसिस की टीम वहाँ होती है और सब कुछ चान बिन रही होती है तब वहाँ उन्हें एक हेर मिलता है यह हेर देखकर सब कुछ खुश हो जाते है क्योंकि ये hair killer का हो सकता है और अगर ये match हो गया तो killer पकड़ा जाएगा इन्हे hair मिल चुका है तो जादा investigation अब ये नहीं करते जिसका murder हुआ था उसका नाम था Kang Kang होटेल सेगरा own करता है और उसकी एक girlfriend भी है जिसको हो हमेशा मिलता रहता है अब चोयोन को Kang की girlfriend के पास भेजा जाता है जब murder हुआ तो वो कहा थी क्या कर रही थी ये सब चोयोन उससे पुछता है चोयोन सिर्फ इसके hair में interested होता है इन्हे murder scene पर hair मिल चुका है तो चोयोन को सिर्फ इसका hair चाही होता है Crime scene पर उन्हें ये भी पता चलता है कि Kang बनने से पहले वो किसी के साथ intimate हुआ था जब और investigation होती है तो इन्हें पता चलता है कि जो hair इन्हें मिला है ये किसी आत्मी का था इससे वो conclusion करते है कि Kang गे था ये case और भी complicated हो जाता है अब police का शक जो मर चुका है उसका एक friend था इस पर चला जाता है चोयून उससे पुष्टाच करने के लिए जाता है और उससे पुष्टा है कि उस रात वो कहा था Kang का friend कहता है कि वो घर पर ही था पर वो Kang से मिलने के लिए गया था चोयून 100% sure होता है कि यही killer होगा चोयून फिर Kang के friend के मरजी के खिलाफ उसका hair ले लेता है इसके बाद हम देखते है कि चोयून और यून जी यह दोना gym में work out करे होते है इंजू के लिए एक अच्छा सा लड़का चोयून ने देखा होता है तो उसे date करने के लिए उसे बोल रहा होता है इंजू तो चोयून से ही प्यार करती है तो वो कहती है कि अगर मैं और pretty होती तो क्या तुम उसे प्यार करते है चोयून इस पर कुछ भी नहीं कहता और वहाँ से चला जाता है इसके बाद हमें चोयून उसकी girlfriend के साथ दिखाये गया है चोयून की girlfriend का नाम सुजीन होता है इन दोनों में जगडा हो गया होता है तो एक दूसरे से अच्छे से बात नहीं कर रहे होते चोयून सुजीन से कहता है कि मुझे लगता है कि मैं तुम से मिला हूँ पर इससे पहले कभी ना कभी हमारी मुलाकात हुई है वो इससे कभी भी recall नहीं कर पाता चोयून कहता है कि प्लीज मुझे माफ कर दो वो फैसे यूजीन के साथ रहना चाता है पर यूजीन कहती है कि जब तुमें मेरी जरूरत पढ़ दी है तभी तुम मुझे से अच्छे से बात करते हो एक रात तुम ड्रंक थे और किसी और का नाम ले रहे थे इसी वज़े से यूजीन अब उससे कुछ संबन नहीं रखना चाती नेकस दिन हमें दिखता है कि चोयून रस्ते से जा रहा होता है और उसे उसके स्कूल की फ्रेंड मिलती है इसकी फ्रेंड इसे पहचान नहीं पाती क्योंकि इसे भूलनी की बिमारी है इसके फ्रेंड का नाम हिसू होता है और हिसू को एक बेटी है चोयून फ्रेंड की बेटी से बात करना चाता है पर उसकी फ्रेंड उसे रोक लेती है इंजो फिर से crime scene पर जाकर सब investigate करती है तो वहाँ उसे एक cigarette मिलती है इस cigarette पर blood होता है जो एक woman का होता है सब चीज़े यही बता रही होती है कि क्यांग ये नहीं है पुलिस station में एक complaint आती है rape victim को protection की ज़रूरत होती है इसलिए चोयून और इंजो ये दोनों जाकर उसे आप protect करने वाले है ये दोनों closet में छुप जाते है इंजो चोयून से कहती है मुझे लगा था कि तुम हर एक औरत को hit करते हो इसी वज़े से तुम किसी से भी प्यार नहीं कर सकते लास में तुम अकेले होंगे और मैं तुम्हें accept करूंगी चोयून केता है कि तुम्हें एक अच्छी लड़की हो इंजो को नीन आने लग जाती है तो चोयून के कंदे पर ही सो जाती है थोड़ी दिर में जिस लड़की को डर लग रहा था उसके घर में जबरदस्ती एक आदमी घुस आता है इस लड़की को जबरदस्ती करने के कोशिश करता है चोयून उठ जाता है और इस आदमी को बहुत मारता है इंजो को उसे कंट्रोल करना पड़ता है इसके बाद नेक्स दिन हम देखते है कि यूजिन ने अब चोयून को एकसेप्ट कर लिया है चोयून अपनी मदर से मिलवाने के लिए यूजिन को लेकर आया है चोयून की सब बचपन की फोटो जगरा यूजिन देख रहे होती है एक फोटो में उसकी जो फ्रेंड थी ये है और उसका ब्रदर है इसके बारे में वो चोयून से पुछती है चोयून कहता है कि मेरी फ्रेंड का ब्रदर मिसिंग है तो सुजीन पुछती है कि तुम तो पुलिस हो तुम क्यों से नहीं ढून रहे है चोयून कहता है कि मैं शूर हूँ कि उसका ब्रदर सही सलामत होगा उसे कोई भी ढूनने की जरूरत नहीं है सुजीन मदर और चोयून के साथ डिनर करती है और रात में चली जाती है पुलिस कैंग के फ्रेंड पर नजर रग रहे थे उन्हें लग रहा था कि ये गे है एक जगा पर वो गया होता है जहाँ पर पुलिस आजाते है और एक आदमी के साथ ही होता है तो इनका सच्पिशन अब और भी गाड़ा हो जाता है कैंग के फ्रेंड को इन्वेस्टिकेशन करने के लिए वो पुलिस टेशन लेकर आते है चोमुन का पार्टनर सब गे लोग को हेड करता है इसी वज़य से कैंग के फ्रेंड को पहले बहुत मारता है उसे पुछता है कि तुम्हारा कैंग से क्या संबन था कैंग का फ्रेंड मना करता है वो कहता है कि हम दोनों का फिजिकल कुछ भी संबन नहीं था यह कहता है कि हम दोनों एक दूसरे के आचे friend थे एक दूसरे को counselling की जरुरत पढ़ती थी तो एक दूसरे को help करते थे इसे ज़ादा और कुछ भी नहीं था हम दोनों एक दूसरे को आर्मी से जानते थे जोई उनके partner को लगता है कि यह जूट कहरा आ है तो उसे वो बहुत मारता है थोड़ी देर में इन्हें पता जलता है कि जो हेर उन्होंने टेस्ट किया था ये कैंग के फ्रेंड का नहीं है यानि कि कैंग के फ्रेंड ने मर्डर नहीं किया है अब ये सब फ्रस्ट्रेडर हो जाते है क्योंकि case बहुत ही complicated हो चुका है नेक्स दिन इने ख़बर मिलती है कि कैंग का friend का भी murder हो चुका है कैंग का जिस तरह से murder हुआ था एक knife से बहुत बार wound किये गए थे उसी तरीके से ये भी murder हुआ है पुलिस अब सब कुछ चानने लग जाती है CCTV cameras वेगरा सब कुछ investigation करते हुए चोयों को याद आता है कि कैंग के friend ने कहा था कि वो military में मिले थे तो military का इससे कुछ समंध हो सकता है तो इसी वज़े से उनके records निकालते है इन records में ने पता चलता है कि कैंग जब army में था तब उसके दो friends थे कैंग और उसके दो friends इन तीनों की बदली हो गई थी इन तीनों की वज़े से एक लड़के ने suicide attempt किया था इसी वज़े से इनकी बदली हो गई थी जिस लड़के ने suicide करने कोशिश की थी चोयों को उसका नाम पता चलता है और चोयों realize करता है कि उसकी friend का ही ये brother है पने friend से वो मिलने के लिए जाता है उसकी friend उसे पुछती है क्या तुमने उसे ढूण लिया है चोयों कहता है कि मैं उससे कोई भी संबन नहीं रखना चाता था इसलिए उसने उसे ढूणने की कोशिश भी नहीं की है पर अब उसे पता चला है कि वो आर्मी में था और उसने सुसाइड अटेप करने की कोशिश की थी जो सब information चोयन को मिली है इससे वो disturb हो जाता है अपनी girlfriend के पास आता है और उससे शादी के लिए पुछता है ये भी इसके लिए हा कर देती है अब चोयन को लगता है कि उसके friend के brother नहीं ये सब murder किये होंगे इसके friend के brother का नाम यी सुक होता है अब इसका पुरा शक यी सुक पे ही है चोयन फिर से अपने friend से मिलने के लिए जाता है उसकी friend कहती है कि मेरे brother को मैंने तुम्हें ढूनने के लिए कहा था उस पर शक करने के लिए नहीं मैं समझ सकती हो कि तुम उसे मिलना नहीं चाहते थे पर अब वो murderer है ये तुम कैसे कह सकते हो क्या तुम्हें लगता है कि वो इतना cruel है चोयन कहता है कि हाँ मुझे लगता है कि वो कर सकता है चोयन को जब वो school में था उसका past याद आता है उसके friend का brother यानि कि यूसुक उसका भी friend हुआ करता था यूसुक के था इसी वज़े से school में उसे बहुत मारा करते थे चोयन ने उसे protect करने कोशिश की थी पर सब लड़के चोयन को ही मारने लग गए थे इसके बाद चोयन ने यूसुक से आकर कहा कि अवो उसका friend नहीं रहेगा नेक्स डे पूली स्टेशन में सुजीन चोयन को लेने के लिए आती है यह दोन डेट पर जाने वाले होते हैं यहाँ पर इंजु सुजीन के पास ही बेटी हुई होती है इसे बहुत बुरा लगता है इसे फिर याद आता है कि सुजीन और चोयन केसे मिले थे अक्चुल में चोयन और इंजु एक आदमी को पकड़ रहे थे पकड़ते पकड़ते इंजु ट्रेन में चड़ गए और चोयू बाहरी रहे गया इसे ब्लाटफॉर्म पर चोयून और सुजीन मिले थे इसे बहुत ही पच्टा होता है अगर वो उस दिन ट्रेन पर नहीं चड़ती तो शायद चोयून उसका बॉइफ्रेन होता चोयून आज सुजीन के साथ वेडिंग ड्रेस बाहर करने के लिए आता है ये दोनों ड्रेसी बाहर कर रहे होते तब ही चोयून को रियलाइज होता है कि यिसुक का और एक फ्रेंड था जिससे उसे बात करने चाहिए ये शौपिंग छोड़कर फिर वो यिसुक के फ्रेंड के पास आ जाता है ये शुक का फ्रेंड उसने क्यों खुदकुशी करने कोशिश की थी ये सब कुछ अब चोयून को बता देता है वो कहता है कि जब ये शुक आर्मी में था तब उसे लगा था कि अब इसे कोई भी तंग नहीं करेगा आर्मी में भी कुछ लोग थे जो के थे ये तीन फ्रेंड्स थे ये कैंग और उसके दो फ्रेंड ये ही है कैंग का एक फ्रेंड ये सुक को बहुत तकलिफ देता था ये तिनों मिलकर ये सुक का रेप करते थे एक दिन ये उसेहन नहीं कर पाया इसी वज़े से अपने आपको इसने गोली मारने एक कोशिश की थी यह सब सुनकर चोयून को अब बहुत ही बुरा रगता है सब पुलिस जब इस केस पर डिसकेशन करते है तो वो रियलाइस करते है कि यी सुक ही सब लोग का बदला ले सकता है यहाँ पर कैंग और उसका फ्रेंड मर चुका है तो उसका और एक फ्रेंड था जो अब नेक्स्ट मरने वाला हो सकता है चोयून अपने ही इन्वेस्टिकेशन कर रहा था तो कैंग का फ्रेंड जो अब मर सकता है उसके पास चोयून आ जाता है चोयून फिर कैंग के फ्रेंड से यूसुक के बारे में बुचता है तो कहता है कि वो बहुत ही beautiful था ये यूसुक को बहुत ही objectify करता है चोयून कहता है कि तुम्हें सावदान रहना चाहिए पर कैंग के फ्रेंड के पास अब बहुत सारे bodyguard है जो इसे protect कर सकते है कैंग का फ्रेंड बहुत ही घटी आदमी होता है और इस सुक के बारे में बहुत ही गलत गलत चीज़े बोलने लग जाता है चोयून को कैंग के फ्रेंड पर बहुत ही घुसा आता है उसे वो मारने लग जाता है पर उसके bodyguard चोयून को रोक लेते है चोयून ने बहुत सारी चीज़े फिगर आउट कर लिये और वो डिस्टरब है यह सब इंजो को पता चल जाता है इंजो उसे कहती है तुमारे मन में जो सब है वो तुम मुझे बता दो अगर तुम ऐसे करोगे तुम ट्रबल में आ सकते हो चोयून सुनता नहीं और वहाँ से चला जाता है चोयून डायरेक्टले अपनी गल्फरेंड के पास आता है उसे कहता है कि चोलो कही बहार चलते है वो इस सीटी से दूर जाना चाता है सुजीन रेडी होकर बहार निकलती है तभी चोयून को फिर से कॉल आ जाता है कैंक की दूसरे फ्रेंड का भी मर्डर हो चुका है जब एक क्राइम सीन इन्वेस्टिगेट करते है तभ इन्हें पता चलता है जिस तरह से प्रिवियस मर्डर थे उस तरह का ये मर्डर नहीं है ये मर्डर कुछ अलग तरीके से किया गया है पुलिस को जो हैर कैंक के मर्डर सीन से मिला था उसकी और भी टेस्टिंग होती है इस टेस्टिंग में उन्हें पता चलता है कि हैर एक ट्रांसजेंडर का है यानि कि मर्डरर पहले आदमी था और उसके बाद उसने अपना gender change कर लिया है इनका शक फिर से क्यांग की girlfriend पर ही जाता है उसने gender change किया हो सकता है इसलिए उसी investigation करने के लिए पुलिस station पर लेकर आते है इन जो फिर से crime scene पर जाती है और सम investigation करने लग जाती है यहाँ पर बहुत सरे law की books होते है पैसेज है जो restaurant तक जाता है इस passage से वो restaurant की kitchen में पहुच जाती है यहाँ पर एक shape है जो चाहू के साथ सही से खेल सकता है murder पर जो वार किये गए थे यह बहुत बार किये गए है और यह shape का काम हो सकता है इसका शक इंजू को जाता है यह इस shape से बात करती है और कहती है कि तुम बहुत ही अच्छा चाहू चला लेते हो यह shape डर कर भागने लग जाता है इन जो इसे पकड़ लेती है और police station में investigation करने के लिए लेकर आती है अब police canky girlfriend और यह shape इन दोनों से investigate करने लग जाते है इस shape के DNA sample उस crime scene से match कर जाते है इस shape कहता है कि वहाँ में food delivery करने गया था इसलिए यह सब हुआ है उसने murder नहीं किया है यह वो police को कहता है क्यांकि girlfriend के भी record निकाले जाते है और वो transgender नहीं होती इस investigation में चोयून सामिल नहीं है चोयून अपना past याद करते हुआ में दिखता है हमें पता है कि इसुक चोयून का friend था पर ये friend से और भी जादा थे चोयून ने इसुक का बचाने के कोशिश की थी और उसके बाद उसने उसे kiss किया था society के डर से चोयून अपने आपको accept नहीं कर पाया और फिर इसुक को भी hit करने लग गया इसी वज़े से उसने इसुक को कभी protect नहीं किया चोयून फिर police station में आकर CCTV cameras के footage चेक करने लग जाता है यहाँ पर इसे कुछ मिल गया है जिससे killer को ने इसे पदा जल जाता है यहाँ से वो बाहर निकल रहाता है तो इन जो उसे रोक लेती है उसे कहती है यह मुझे ऐसा क्यों लग रहा है यह मैं फिर से कभी भी नहीं देखूंगी चोयून अपने girlfriend के पास आ चुका है इसुक ने surgery करवाई थी और वो औरत में convert हो कया था यह औरत चोयून की girlfriend Sujin ही है चोयून सुचिन के पास आकर उसे पूछता है कि तुमने यह सब क्यों किया है सुचिन कहती है यह तुम मुझे कभी भी accept नहीं कर सकते थे तुम society से ही डर रहे थे इसी वज़े से मैंने इस सब किया चोयून कहता है कि तुमने उन लोग को क्यों मारा सुचिन एडमिट नहीं कर रहे है कि उसने ही सब लोग के murder किया है चोयून डिस्टरब हो जाता है और सब चीज़े फिखने लग जाता है सुचिन फिर चोयून को शांद करने के लिए कहती है कि हाँ मैंने ही उने मारा था चोयून को समझ मेंने आता कि अब उसे क्या करना चाहिए वो सुचिन को कहता है कि जल्दी से यहाँ से चली जाओ यही एक चीज़ है जो मैं तुमारी लिए कर सकता हूँ चाते चाते सुचिन कहती है मैंने जो सब किया तुमसे प्यार करती थी इसी वचे से किया है यह बाहर निकल के रस्ते पर आ जाती है कि सुचिन करने वाली होती है तभी चोयून उसे रोक लेता है चोयून अब सुचिन को लेकर सीटी से बाहर निकल कर यहाँ से बहुत ही दूर जाना चाहता है यह दोनों निकल पड़ते है यहाँ पर पैरलल में पुलिस भी इन्विस्टिकेशन कर रहे थे CCTV कैमेरेस से इन्हें पता चल चुका है कि सुजिन मर्डर सेन पर आई थी जो लास्ट मर्डर यान कि कैंग के दूसरे फ्रेंड का मर्डर हुआ था वो मर्डर ज़रा अलग था इस मर्डर सेन पर इन्जू पहले पोची थी यहाँ पर उसने चोयून का लाइटर देखा था लाइटर देखकर उसमझ गई थी यह चोयून ने ही मर्डर किया है चोयून भी इसी वज़े से डिस्टरब था कैंग का फ्रेंड इस सुक के लिए बहुत ही डिस्रेस्पेक्ट फूल था तो कैंग को बहुत ही गुसा आका था उसे लग रहा था यह उसे मार डाना चाहिए रात में हो गया और कैंग के फ्रेंड को मार कर आ गया हिंजु को चोयून का लाइटर मडर सिन पर मिल गया था उसने वो लाइटर अपने जेब में रख लिया था चोयून अलग बेहव क्यों कर रहा है यह उसे पता था इसलिए उसने कहा था कि मुझे लग रहा है कि अगर तुम यहाँ से जाओगे तो मैं कभी भी तुमें नहीं देखूंगी ऐसा मुझे लग रहा है चोयून और सुजिन को पुलिस पॉट कर लेते हैं और उनका पीछा करने लग जाते हैं चोयून और सुजिन दोनों भागते भागते एक ब्रीच तक आ जाते हैं ब्रीच के सामने कुछ भी रास्ता नहीं रुखता अभी अरेस्ट हो जाएंगे पर चोयून को यह अच्छा नहीं लगता सुजिन भी पकड़ा नहीं जाना चाती चोयून फिर गाड़ी को तेज चला कर इस बीच से नीचे गिरा कर खुद कुशी कर लेता है सुजिन और चोयून दोने यहां मर जाते हैं सुजिन चोयून के बिना रह नहीं सकती और चोयून ने मर्डर किया है तो बहुत ही गिल्टी महसूस करता है इसलिए दोनों डिसाइड करते हैं कि उन्हें सुसाइड करने चाहिए और पानी में कूच जाते है मुवी के क्रेडिट्स रोल थे और फिर हमारा ट्विस्ट आता है कैंकी गल्फरेंड को पुलीस छोड़ दे थे क्योंकि उन्हें लगता है कि सुजीन ही रियल मर्डरर थी कैंकी गल्फरेंड पार्किंग लॉट से चल रही है और उसके पीछे शेफ होता है यह जो शेफ है यह कैंकी गल्फरेंड को बहुत ही पसंद करता था कैंकी गल्फरेंड शेफ को कहती है कि मुझे पता है कि तुमने ही यह मर्डर किये थे वो उसे लाइक नहीं करती और उसे लूजर पुकारती है ये शेफ नाइव लिकालता है और उसे मार डालता है हमें यहाँ पता चला है कि actual murderer शेफ था अगर हम फिर से analyze करें तो शेफ कैंग की girlfriend को प्यार करता था इसे वज़े से कैंग को उसने मार डाला कैंग के friend के भी कैंग की girlfriend के साथ संबन थे इसलिए jealousy में इस शेफ ने उसे भी मार डाला last third murder हमने देखा है वो कैंग के दूसरे friend का था यह हमें पता है कि चोयून ने गुस्से में यह किया था पिछले कुछ scenes में हमने देखा है कि सुजिन मानने रही थी कि उसने murder किया है पर चोयून बहुत दिस्टब हो गया था तो उसे शान करने के लिए उसने एड्मिट कर लिया था कि उसने यह murder किये है सुजिन के hair murder scene पर थे क्योंकि वो कैंग से मिलने के लिए गई थी बहुत सालों बाद उसने कैंग को देखा तो उसे लगा था कि कैंग उसे अपोलरजाइस करना चाहता है कैंग उसे अपने रूम पर लेकर गया और फिर से उसका रेप उसने किया था इसी वज़े से सुजिन के हैस मर्डर सीन पर थे इसी अजीब से ट्विस्टेड एंडिंग के साथ यह मूवी एंड हो जाती है अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर देजेगा बहुत सारी इसी मूवी लेकर आता रहता हो तो प्लीज चानल को सब्सक्राइब कर दीजी और बेल नोटिफेशन आइकन दबाने मत भूले है हम वेज़े मिलेंगे और एक वी मूवी के साथ तब तक के लिए थैंक यू और अब आपने आपका खैल रखिये